नमस्कार साथियों, आशा करता हूं सभी लोग मस्त शानदार जिंदाबाद होंगे। आज हम लोग एक बेहतरीन टॉपिक लेकर के आए हैं जिसका नाम है जनगणना। जनगणना से हर एग्जाम में आप किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप UPSC की तैयारी कर रहे हो, पीसीएस की तैयारी कर रहे हो, ro -aro की तैयारी कर रहे हो या उत्तर प्रदेश पुलिस की तैयारी कर रहे हो, किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, तो देखा होगा मित्र यहाँ से हर एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन आना एक छोटी सी बात है और एक दो क्वेश्चन की बहुत बड़ी इंपॉर्टेंस होती है, आप खुद जानते हैं, क्योंकि एक दो क्वेश्चन के आगे लोग सेलेक्टेड और अनसेलेक्टेड हो जाते हैं। इसलिए ये सेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और एक मैं आशा करता हूं कि इसके लिए आप एक बेहतरीन नोट्स बनाएंगे, जैसे पढ़ाऊंगा मैं, और एक बेहतरीन तरीके से आप तैयारी कर रहे होंगे, ये भी मेरी, मेरी आशा है। इस समय एसएससी की जगह भी आई हुई है, सीजीएल की सत्तर हज़ार से अधिक जगह हैं, उसमें आप अगर आपके ग्रेजुएशन कर रखा है, एज वगैरह है, तो उसकी तैयारी में आप अभी से जुड़ जाइए। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्यों इस पर करंट अफेयर और जीएस के सारे विषय फ्री पढ़ाता हूँ। बस यही कहूँगा मित्र। मित्र बगैर देरी की ओर हम चलते हैं अपने सेशन की ओर, लेकिन फिर आपसे वही कहूँगा कि सेशन पर नए हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, घंटी बजा के ऑल पर सेलेक्ट कर लेना। अच्छा लगे सेशन लाइक जरूर करिएगा, लाइक करने में कुछ नहीं जानता है, और भाई मानते तो पांच दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा। और कमेंट, कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, कमेंट सेक्शन में जिस क्वेश्चन का आंसर पूछे आप बता सकते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है, बता पूछा यह गया है कि भारतीय संविधान के किस आर्टिकल के तहत के अनुसार देश की जनगणना करने का दायित्व सेंट्रल गवर्नमेंट के कंधों पर है। तो मित्र इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वह 278 बिल्कुल राइट आंसर है, इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। ठीक है, आगे ध्यान दीजिए, अगला क्वेश्चन है भारत में पहली जनगणना किस वर्ष कराई गई थी। मतलब यह है इंडिया में, देखो वैसे तो जनगणना अपने इंडिया में मैं जानता हूं मौर्य काल में भी कराई गई है, हालांकि उसके एविडेंस हमें इंडस, इंडस सिविलाइजेशन में मिलते हैं, लेकिन मौर्य काल में भी कराई गई थी, अकबर, उसके बाद अकबर के शासनकाल में भी कराई गई थी। उसके बाद देखेंगे कि ब्रिटिश शासनकाल में देखा जाए तो भारत में पहली बार जनगणना कराई गई थी वह अठारह सौ बहत्तर में कराई गई थी। अच्छा, अठारह सौ बहत्तर में जब कराई गई थी भारत में जनगणना, उस समय गवर्नर जनरल कौन थे जो पहली बार कराई गई थी? तो ध्यान रखना उस समय लॉर्ड मेयो गवर्नर जनरल थे मित्र। कब कराई गई थी? अठारह सौ बहत्तर में पहली बार कराई गई थी। उस समय लॉर्ड मेयो भारत का गवर्नर जनरल था मित्र। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत में पहली बार नियमित रूप से जनगणना कब कराई गई थी, यह पूछा गया है। तो भारत में कंटिन्यूस रूप से प्रति दस वर्ष बाद, तो ये जो कराई गई थी अठारह सौ इक्यासी में कराई गई थी, सॉरी अठारह सौ बयासी में कराई गई। गवर्नर जनरल कौन थे? तो ध्यान रखना लॉर्ड रिपन थे। ठीक है, अठारह सौ इक्यासी में कराई गई थी, आप लोग याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है अठारह सौ इक्यासी में जनगणना आयुक्त तो कौन थे, ये पूछा गया है। तो जनगणना आयुक्त तो उस समय मित्र डब्ल्यू सी प्लानेट थी। कौन थे? डब्ल्यू सी प्लानेट थे, जो ब्रिटिश थे, अंग्रेज थे। उस समय जनगणना सेंसर कमीशन थी मित्र। अगला क्वेश्चन है अच्छा, भारत में जनगणना कराई जाती है पर 10 वर्ष बाद कराई जाती है। अठारह सौ बयासी के बाद, इक्यासी के बाद ये नियमित रूप से देखा जाए तो 10 वर्ष बाद कराई जाती है। पूछा गया दस की जनगणना की शुरुआत किस देश से हुई थी, मतलब प्रत्येक देश की जनसंख्या जनगणना 10 वर्ष बाद कराई जाएगी। इसका शुरुआत किस कंट्री ने की थी, तो अमेरिका ने की थी। किसने? अमेरिका ने की थी। ये इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि भारत की जनगणना 2011 स्वतंत्रता के बाद कौन से नंबर की जनगणना है, यह पूछा गया है। जो हमारा देश 1947 में स्वतंत्र हुआ था उससे बात देखा जाए तो अब तक 2011 की जनगणना हो चुकी है। तो ये कौन से नंबर की जनगणना है, तो याद रखना सातवें नंबर की जनगणना मित्र। कौन से? सातवें नंबर की जनगणना आप लोग याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, अच्छा एक बात और बताऊंगा कि भारत में 2011 की जनगणना स्वतंत्रता के बाद की सातवें नंबर की जनगणना है, लेकिन जो पहली जनगणना कराई गई थी 1872 में, वो तब से लेकर के 2011 की जनगणना 15वें नंबर की जनगणना है। इन फैक्टों को आप याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ, भारत की जनगणना 2011 का नारा कौन सा था? इसका तो 2011 में जनगणना कराई गई थी, उसका नारा कौन सा था? तो उसका नारा मित्र हमारी जनगणना हमारा भविष्य, इसका नारा था, याद रख सकते हैं, हो सकता है एग्जाम में पूछ लिया जाए। अगला है 2011 की जनगणना के अनुसार जनगणना आयुक्त कौन थे? जनगणना आयुक्त कौन थे? तो याद रखिए चंद्रमौ सी चंद्रमौली उस समय कौन थे? जनगणना आयुक्त थे। सी चंद्रमौली कौन थे? 2011 में जनगणना आयुक्त थे। लेकिन वर्तमान समय में 2024 में कौन है? तो मृत्युंजय कुमार नारायण है, आप लोग याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा मंत्रालय भारत में जनगणना कराने का कार्य करता है, यह पूछा गया है। तो मित्र ध्यान रखना कि जो सबसे पहले जो जनगणना जो कराई जाती है वो केंद्र सरकार कराई जाती है, केंद्र सरकार का विषय है ये। और केंद्र सरकार का जो होम मिनिस्ट्री है, गृह मंत्रालय है, वो क्या कराता है? जनगणना कराता है। अगला क्वेश्चन है मित्र, राष्ट्रीय जनसंख्या नीति कब लागू की गई थी, ये पूछा गया है। तो राष्ट्रीय जनसंख्या नीति का मतलब ये होता है मित्र कि इस समय भारत की जनसंख्या बहुत तेजी के साथ बढ़ रही है और एक समय ऐसा आएगा कि जनसंख्या बहुत भयंकर हो जाएगी, अधिक मात्रा में हो जाएगी, इससे बहुत मात्रा, बड़ी मात्रा में समस्या उत्पन्न होंगी। बट जनसंख्या को किसी तरीके से कंट्रोल करना है, नियंत्रण करना है एक समय आने पर। जैसे भारत सरकार का टारगेट है 2045 तक हम जनसंख्या को स्थिर कर लेंगे, उसके बाद स्लो स्लो करके कम करते जाएंगे। तो मित्र जो जनसंख्या नीति थी लागू की गई थी वो वर्ष 2000 में लागू की गई थी। डी इसका बिल्कुल राइट आंसर है, डी इसका बिल्कुल राइट आंसर है, क्योंकि 2045 तक हम लोगों का टारगेट क्या रखा गया है कि जनसंख्या को स्थिरता बनाए रखना मित्र। अगला क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या कितने मिलियन है? देखो मैं आपको बताना चाहता हूं ये 2011 का सेंसर है मित्र, 2011 के आंकड़ा है। तो भारत की जनसंख्या मित्र 121 करोड़ है। कितनी है? इक्कीस एक इक्कीस करोड़ है। इसके इसलिए इस क्वेश्चन का डी बिल्कुल राइट आंसर है। लेकिन 2024 का आंकड़ा देखा जाए जो यूएनओ द्वारा जारी किया गया है, यूएन द्वारा जारी किया गया है, तो भारत की जनसंख्या 144 करोड़ के समथिंग है मित्र।
क्योंकि भारत ने चीन को पीछे छोड़ते हुए जनसंख्या के मामले में वर्ल्ड कप जीत लिया है मित्र। ठीक है, आप लोग याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार पुरुषों की संख्या का परसेंटेज कितना है, ये पूछा है। जो पुरुष हैं, जो मान के चलिए 100% जो पॉपुलेशन इंडिया की, उसमें पुरुष कितने हैं, तो आप लोग बताइए 51.47% क्या है मतलब पुरुष हैं, मतलब इक्यावन पॉइंट फोर चार सात परसेंट क्या है, पुरुष हैं। और महिलाएं कितनी हैं, महिला पूछा गया है, तो बताइए अड़तालीस पॉइंट पांच तीन परसेंट क्या है मित्र, महिला है। अड़तालीस पॉइंट पांच तीन परसेंट क्या है मित्र, महिला है। पुरुष कितने हैं, इक्यावन पॉइंट फोर सेवन है। आप दोनों डाटा यहीं से याद कर सकते हैं, ये आपके पुरुष हैं और ये क्या है, महिला है मित्र। ठीक है, आप लोग याद रख सकते हैं। और मैं जानता हूं आप एक बेहतरीन नोट जरूर बना रहे होंगे ताकि आपके एग्जाम टाइम में उसका रिवीजन कर सकें। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या विश्व की कुल जनसंख्या का कितना परसेंट है। मान के चलिए मैं इस क्वेश्चन बताता हूं, विश्व की जनसंख्या है वो 100% है, जो विश्व है, दुनिया है, उसकी जनसंख्या कितनी है, 100% है। इसमें पुरुषों की सॉरी भारत की जनसंख्या कितनी है तो बता दीजिए 17.5% के समथिंग है मित्र। कितना है, 17.5% के समथिंग है, इसलिए बी ऑप्शन की ओर जाएंगे। ठीक है, इस क्वेश्चन का बी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की वार्षिक जनसंख्या वृद्धि दर कितनी है। मतलब वार्षिक का मतलब यह है कि एक वर्ष में कितने परसेंट जनसंख्या बढ़ी है एक वर्ष में, इसे वार्षिक जनसंख्या वृद्धि दर कहते हैं। तो ध्यान रखना एक पॉइंट छह फोर परसेंट, एक पॉइंट सिक्स फोर परसेंट जनसंख्या बढ़ी हुई है, इसलिए सी ऑप्शन की ओर जाएंगे, आप लोग याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जो जनसंख्या घनत्व वो कितना कितना है, ये पूछा गया है। जन जनसंख्या घनत्व मतलब एक वर्ग किलोमीटर में, एक वर्ग किलोमीटर में कितने भारतीय निवास करते हैं, उसका मतलब ये होता है। तो ध्यान रखना ये 2011 का सेंसर है, इसका राइट आंसर 382 है। 382 व्यक्ति भारतीय नागरिक प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं मित्र, आप लोग बेहतरीन तरीके से याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में लिंगानुपात कितना है, सेक्स रेशियो कितना है, मतलब 1000 पुरुषों पर देखा जाए कितनी महिलाएं हैं, महिलाएं कितनी हैं, यह पूछा गया है। तो मित्र ध्यान रखना 1000 पुरुषों पर जो महिला है वो 943 है। कितनी है, 943 है, इसलिए डी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। पूछा गया है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का शिशु लिंगानुपात कितना है, तो शिशु लिंगानुपात मित्र बहुत खराब है अपना, 919 है। टोटल लिंगानुपात कितना है, 943 है। शिशु लिंगानुपात कितना है, 919 है। दोनों बातें याद रख सकते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की साक्षरता दर कितनी, कितने परसेंट लोग पढ़े लिखे हैं, ये पूछा गया है। मतलब अगर मान के चलिए 100 व्यक्ति भारत में निवास करते हैं, इसमें कितने व्यक्ति लोग पढ़े लिखे हैं, तो चौहत्तर पॉइंट जीरो चार परसेंट लोग पढ़े लिखे हैं मित्र। कितने, चौहत्तर पॉइंट जीरो चार परसेंट लोग पढ़े लिखे हैं। अच्छा, अगला पूछा गया है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में पुरुष साक्षरता दर कितनी है? मतलब ये, मतलब ये है कि चौहत्तर पॉइंट जीरो चार परसेंट टोटल पढ़े लिखे हैं भारत में, स्त्री पुरुष दोनों शामिल हैं, लेकिन पुरुष कितने पढ़े लिखे हैं? तो बयासी पॉइंट एक चार परसेंट लोग पढ़े लिखे हैं। कितने? बयासी पॉइंट एक चार परसेंट लोग पढ़े लिखे हैं, ये इसका राइट आंसर है। तो महिला कितनी पढ़ी लिखी हैं? तो महिलाएं मित्र जो पढ़ी लिखी हैं वो पैंसठ पॉइंट फोर सिक्स परसेंट पढ़ी लिखी हैं, sixty five point four six percent महिलाएं पढ़ी लिखी हैं भारत में। तीनों फैक्टों को आप लोग अलग से याद रख सकते हैं। पुरुष महिला कितनी पढ़ी लिखी हैं तो 65.4%, पुरुष कितने पढ़े लिखे हैं बयासी पॉइंट वन फोर परसेंट, और टोटल साक्षरता कितनी है 74.04% मित्र, ठीक है। तीनों फैक्टों को आप याद कर लीजिए। अगला क्वेश्चन 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य की साक्षरता दर सबसे कम है? तो मित्र जो अपना बिहार राज्य है, जहां पर नीतीश कुमार जी मुख्यमंत्री हैं, वहां की साक्षरता दर कितनी है? सबसे कम है। भारत का वह राज्य जिसकी साक्षरता दर सबसे कम है बिहार है, जहां पर लगभग 64% लोग पढ़े लिखे हैं, 64% लोग पढ़े लिखे हैं मित्र, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार किस राज्य की साक्षरता दर सर्वाधिक है? सबसे अधिक साक्षरता दर किसकी है? तो केरला की है। सबसे कम किसकी है? बिहार की है। इन दोनों बातों को आप लोग याद रखें। तो ध्यान रखना केरल की कितनी है, तो केरल की मित्र 94% लोग पढ़े लिखे हैं, जबकि बिहार में देखा जाए बिहार में 61% लोग पढ़े लिखे हैं, ठीक है। दोनों बातों को याद रखेंगे। अगला है, ग्रामीण क्षेत्र में न्यूनतम साक्षरता दर वाला राज्य कौन सा है? ग्रामीण क्षेत्र में न्यूनतम जनसंख्या दर वाला राज्य कौन सा है, यह पूछा गया है। तो आंध्र प्रदेश है मित्र, कौन सा? आंध्र प्रदेश, आप लोग याद रखेंगे। फैक्ट अच्छा है, आप लोग याद कर लेना। अगला क्वेश्चन है, ग्रामीण क्षेत्र में सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य कौन सा है? तो वही है अपना केरल राज्य। कौन सा? केरल राज्य है। ए ऑप्शन की ओर जाएंगे। ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है, जहां पर 93% लोग गांवों के पढ़े लिखे हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, 2011 की जनगणना के अनुसार अनुसूचित जातियों का लिंगानुपात कितना है? देखो मैंने टोटल लिंगापान, लिंगानुपात बताया था, वो 943 बताया था, 943 बताया, ये 3 है मित्र। इसमें एस, अगर एस, एससी का देखा जाए, शेड्यूल कास्ट का देखा जाए तो कितना है? तो 945 है मित्र। कितना? 945 है, ठीक है, आप लोग याद रख सकते हैं। पूछा गया है 2001 से 2011 के दौरान देश में अनुसूचित जाति की दस की वृद्धि दर कितनी रही है, ये पूछा गया है। तो इनकी जो वृद्धि दर रही है 20.8% रही है, 20.8% रही है। उसके बाद 2011 की जन सेंसर के अनुसार कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति जनजाति की संख्या कितने परसेंट है? मतलब अगर मान लिया जाए 100% लोग पढ़े इंडिया में निवास करते हैं तो उसमें एसटी कितने हैं, एसटी कितने ये पूछा गया है। तो 8.6% एसटी है मित्र, याद रखना, आप लोग रिवीजन कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, यही पूछा गया सेंसस 2011 के अनुसार कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति की संख्या कितनी है? अनुसूचित जाति, फिर वही कंडीशन, 100% लोग हैं भारत में, इसमें एससी कितनी है? तो एससी मित्र 16.6% है, जब जस्ट एसटी का डबल है मित्र, ठीक है। अगला क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में शहरी जनसंख्या का परसेंटेज कितना है? मतलब 100% लोग हैं मित्र, उसमें शहरों में कितने निवास करते हैं ये पूछा गया है, तो 31.2% लोग निवास करते हैं। आप लोग बेहतरीन तरीके से याद रख सकते हैं। पूछा गया है कि भारत में ग्रामीण जनसंख्या का परसेंटेज कितना है, तो देखो शहरों का कितना है, 31% है, उसमें से घटा दीजिए अड़सठ पॉइंट के समथिंग आ जाएगा, इसलिए सी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। गांव में कितने लोग परसेंट लोग निवास करते हैं? अड़सठ पॉइंट आठ परसेंट लोग गांव में निवास करते हैं भारत के। अगला क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के अनुसार अनुसूचित जनजाति का लिंगानुपात कितना है? तो मैंने सबका लिंगानुपात बता दिया है, इनका लिंगानुपात कितना है? 990 है मित्र, कितना? 990 आप लोग याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है 2011 के जनगणना के अनुसार भारत का वह राज्य कौन सा है जिसकी जनसंख्या सबसे कम है? तो आप ये मत सोचिए गोवा राज्य सबसे छोटा है, वो क्षेत्रफल में जरूर छोटा है, लेकिन सिक्किम से जनसंख्या में आगे है। तो सिक्किम राज्य है वह राज्य है जिसकी जनसंख्या मित्र क्या है, सबसे कम है मित्र। अगला क्वेश्चन है कि किस राज्य में दस की जनसंख्या वृद्धि दर सबसे अधिक रही है? 2011 का जो सेंसर है उसके अकॉर्डिंग देखा जाए कि जो आ, जो दस की वृद्धि दर है वो किस राज्य की सर्वाधिक रही है? तो मित्र मेघालय की रही है। किसकी रही है? मेघालय की रही है। इस क्वेश्चन का ए बिल्कुल राइट आंसर है, ए इसका बिल्कुल राइट आंसर है, आप लोग याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य में जनसंख्या की दस की वृद्धि दर सबसे कम दर्ज की गई है? तो देखो सबसे दस की वृद्धि दर किसकी है? मेघालय की है, लेकिन सबसे कम किसकी है? तो पूर्वोत्तर कोई राज्य है नागालैंड, नागालैंड की सबसे कम दस की वृद्धि दर रही है मित्र, ठीक है। अगला है भारत का सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? मतलब वह राज्य जिसका जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है वो मित्र बिहार है। वही राज्य है जिसकी साक्षरता सबसे कम है, लेकिन जनसंख्या घनत्व में क्या है, सबसे आगे है। अच्छा, इसका जनसंख्या घनत्व कितना है? तो याद रखिए एक हजार एक सौ छह, मतलब एक हजार एक सौ छह वर्ग किलोमीटर प्रति वर्ग किलोमीटर के समथिंग है मित्र, ठीक है, आप लोग याद रख सकते हैं। अगला दिया हुआ है भारत का सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? तो मित्र सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? अरुणाचल प्रदेश है। सबसे अधिक कौन सा है? बिहार है। और सबसे कम कौन सा है? अरुणाचल प्रदेश। यहां पर एक प्रति वर्ग किलोमीटर में सत्तर लोग केवल निवास करते हैं। अगला है भारत में किस राज्य में उच्चतम लिंगानुपात है? मतलब एक हजार पुरुषों पर अधिक मात्रा में महिलाएं स्थित हैं, तो वह राज्य कौन सा है? केरल। यहां पर आप पाएंगे कि एक हजार पुरुषों पर एक हजार चौरासी महिलाएं, एक हजार पुरुषों पर एक हजार चौरासी महिलाएं आप लोग याद रख सकते हैं मित्र। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत का किस राज्य का लिंगानुपात सबसे कम है? तो मित्र मारो हरियाणा है। कौन सो? मारो हरियाणा है। यहाँ पर लिंगानुपात सबसे कम है और सबसे बेकार है ये लिंगानुपात के मामले में, आठ सौ सतहत्तर है मित्र, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या प्रतिशत वाला राज्य कौन सा है? मतलब ये क्वेश्चन मित्र बेहतरीन क्वेश्चन है, स्टार लगा लीजिए, हो सकता है क्वेश्चन अभी तक आया नहीं है, आपको एग्जाम में देखने के लिए मिल जाए। सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या परसेंट वाला कौन सा, ग्रामीण जनसंख्या परसेंट वाला राज्य कौन सा है? तो मित्र हिमाचल प्रदेश है। कौन सा है? हिमाचल प्रदेश है, आप लोग याद रखना मित्र, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में ग्रामीण जनसंख्या कितनी है? नब्बे परसेंट है, वहां पर दस परसेंट केवल शहरों में निवास करते हैं। अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक नागर, नगरीय जनसंख्या परसेंट वाला राज्य कौन सा है? तो मित्र नगरीय जो जनसंख्या है वह आपकी गोवा में निवास करती है। कहां पर? गोवा में निवास करती है। डी इसका बिल्कुल राइट आंसर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर नगरों में लगभग साठ परसेंट जनसंख्या निवास करती है। अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक नगरीय जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? सबसे अधिक नगरीय जनसंख्या वाला, वो परसेंटेज वाला था, लेकिन नगरीय जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? तो बता सकते हैं महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के शहरों में लोग ज्यादा निवास करते हैं, आप लोग याद रखेंगे। और सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य, नगरीय जनसंख्या वाला राज्य, राज्य कौन सा है? तो सिक्किम है, और सिक्किम सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य भी है। दोनों बातें आप लोग याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? तो सभी को बताइए, सेंसर हमेशा सेम सेम रहता है। तो मध्य प्रदेश राज्य है मित्र, ये सबसे अधिक एसटी समुदाय की जनसंख्या इसमें सबसे अधिक पाई जाती है मित्र। सबसे अधिक अनुसूचित जाति वाला राज्य कौन सा है? तो ध्यान रखिए अपना उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक एससी पाई जाती है। अगला है, सबसे अधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो सबसे अधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश की बात आ जाए तो मित्र दिल्ली है। कौन सा? दिल्ली है। दिल्ली में सबसे अधिक जनसंख्या पाई जाती है केंद्र शासित प्रदेश में। और सबसे कम जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो वो मित्र लक्षद्वीप है। कौन सा? लक्षद्वीप है, जो अरब सागर में स्थित है। किसमें? अरब सागर में स्थित है, जिसकी राजधानी कौन सी है? कावारत्ती है। कावारत्ती इसकी राजधानी है, ठीक है। अगला है, सबसे अधिक साक्षरता प्रतिशत वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? यह पूछा गया है। तो मित्र सबसे अधिक जो साक्षरता वाला परसेंटेज की दृष्टि से यूटी है वो लक्षद्वीप है मित्र। कौन सा? लक्षद्वीप है, जिसकी जनसंख्या सबसे कम है। लास्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक अनुसूचित जनजाति जनजाति जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो याद रखना लक्षद्वीप है मित्र, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर कौन सा है? डी सही है मित्र। तो मित्र ये सेशन अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज इस सेशन को लाइक जरूर कर दीजिए, फिंगरप्रिंट आपके सही हो जाएंगे, कोई कुछ नहीं जाता है। और सेशन पे नए हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और क्योंकि आपको पता है इस पर जीएस के सारे विषय फ्री पढ़ाता हूँ, और सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ अपने भाइयों को जरूर शेयर करिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।